राजनीति में कभी भी कुछ भी हो सकता है और ऐसा ही कुछ हुआ ब्रिटेन में, जहां एक ही दिन में पीएम बोरिस जॉनसन की कैबिनेट के दो कद्दावर मंत्रियों ने उनके नेतृत्व पर सवाल उठाते हुए इस्तीफा दे दिया। वित्त मंत्री ऋषि सुनक और स्वास्थ्य मंत्री साजिद जाविद के इस्तीफे के बाद कई जूनियर मंत्रियों और उनके सहयोगियों ने भी इस्तीफे दे दिए। तो अब बोरिस जॉनसन के लिए कितनी मुश्किल होगी आगे की राह, इसकी चर्चा कवर स्टोरी में। बीबीसी को पता चला है कि ब्रितानी कैबिनेट के कई मंत्री प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन से कहने वाले हैं कि वो पद छोड़ दें। दो कद्दावर मंत्रियों, भारतीय मूल के वित्त मंत्री ऋषि सुनक और स्वास्थ्य मंत्री साजिद जावेद के इस्तीफे के बाद से ही जॉनसन पर इस्तीफे का दबाव बढ़ता जा रहा है। इससे पहले सरकार के एक वरिष्ठ मंत्री माइकल गोव ने भी कहा कि जॉनसन के जाने का वक्त आ चुका है। इस्तीफा देने के बाद से अब तक साजिद जावेद और ऋषि सुनक ने सार्वजनिक तौर पर कुछ नहीं कहा है। और बोरिस जॉनसन ने संसद में आज ये कहा।
Clearly, if there, uh, if there were circumstances in which I felt it was uh, impossible for the government to go on and discharge uh, the mandate uh, that we've been given, uh, or if I felt, for instance, that we were being frustrated in our desire to support the Ukrainian people, uh, or, or, or over some major point, uh, then I would. But, but frankly, Mr. Speaker, the job of a Prime Minister in difficult circumstances when he's been handed a colossal mandate is to keep going, and that's what I'm going to do.
वैसे ज्यादातर कंजर्वेटिव सांसद प्रधानमंत्री के साथ खड़े हुए हैं। देखिए बीबीसी संवाददाता डेविड वॉल्स लॉकहर्ड की ये रिपोर्ट।
ब्रिटेन के वित्त मंत्री ऋषि सुनक और स्वास्थ्य मंत्री साजिद जाविद ने चंद मिनटों के भीतर इस्तीफा दे दिया। ये दोनों ब्रिटिश कैबिनेट में प्रभावशाली मंत्री थे। साजिद जाविद जब पिछले शाम घर लौटे, उन्होंने चुप्पी साध ली।
I'm just going to go and spend some time with my family.
लेकिन वित्त मंत्री ऋषि सुनक ने अपनी बात कुछ इस तरह कही। लोग सरकार से यही उम्मीद करते हैं कि वो ठीक से और गंभीरता से काम करे। मैं मानता हूं कि इन मानकों के लिए लड़ा जाना चाहिए और इसलिए मैं इस्तीफा दे रहा हूं। जबकि स्वास्थ्य मंत्री साजिद जाविद का ये कहना था, ब्रिटेन के लोग अपनी सरकार से सत्यनिष्ठा चाहते हैं। हम हमेशा लोकप्रिय नहीं रहे होंगे, लेकिन हम समर्थ रहे हैं। दुख की बात है कि लोग वो नतीजा निकाल रहे हैं जो नहीं है। कई जूनियर सरकारी अधिकारियों के साथ कैबिनेट से इन दोनों मंत्रियों की रवानगी की कड़ियां इस साल फरवरी में क्रिस पिंचर की नियुक्ति से जुड़ती हैं। इस मामले में बोरिस जॉनसन ने माफी मांगी है। ये बात सामने आई है कि बोरिस जॉनसन से क्रिस पिंचर की औपचारिक रूप से शिकायत की गई थी जब वो फॉरेन ऑफिस मिनिस्टर थे। ये वो बात है जिससे टेन डाउनिंग स्ट्रीट ने पहले इनकार किया था।
I apologise for, uh, for it. I think in, in, in hindsight it was uh, the wrong thing to do. Uh, I apologise to everybody who's been uh, badly affected by it.
तो क्या बोरिस जॉनसन सत्ता में बने रहेंगे? शायद इसमें हैरानी नहीं कि विपक्ष के नेता उनकी विदाई चाहते हैं।
They उन्होंने तब समर्थन किया जब उन्होंने कानून तोड़ा। उन्होंने तब समर्थन किया जब उन्होंने झूठ बोला। उन्होंने तब समर्थन किया जब उन्होंने ब्रितानी लोगों की कुर्बानी का मजाक उड़ाया। ये मिली भगत थी। उन्होंने अपने ऑफिस और देश की गरिमा को कम किया।
लेकिन प्रधानमंत्री के सहयोगी चाहते हैं कि वो अपना काम जारी रखें।
मैं प्रधानमंत्री का पूरा समर्थन करता हूँ। मुझे लगता है वो इस पद के लिए सबसे सही व्यक्ति हैं। उन्हें ब्रिटेन के लोगों ने जबरदस्त बहुमत दिया है। सिर्फ ढाई साल पहले 80 का बहुमत। राजनीति में ये सब होता रहता है, लेकिन सबसे उम्दा राजनेता ही शांति से अपना काम करता रहता है।
फिलहाल बोरिस जॉनसन टिके हुए हैं, उनके साथ बढ़िया टीम है। नदीम जहावी वित्त मंत्री का काम संभालेंगे और स्टीव बार्कले नए स्वास्थ्य मंत्री होंगे। आज सुबह बोरिस जॉनसन की पोजीशन थोड़ी डगमगाती लग रही थी, लेकिन वो कुर्सी से हटने की मांगों को खारिज कर चुके हैं और पूरी तरह से प्रतिबद्ध नजर आ रहे हैं।
और भारतीय मूल के ऋषि सुनक जब से जॉनसन कैबिनेट का हिस्सा बने थे तभी से वो चर्चा में है। आइए नजर डालते हैं उनके सफर पर।
भारतीय मूल के ऋषि सुनक साल 2015 से यॉर्कशायर के रिचमंड से कंजर्वेटिव सांसद हैं। उनके परिजन अफ्रीका से आकर ब्रिटेन में बसे थे। 1980 में जन्मे सुनक ने ऑक्सफोर्ड से फिलोसफी, राजनीति और इकोनॉमी की पढ़ाई की। सुनक स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से एमबीए की डिग्री भी ले चुके हैं। सुनक यूरोपियन यूनियन को लेकर हुए जनमत संग्रह में इसे छोड़ने के पक्ष में प्रचार कर चुके हैं और उनके संसदीय क्षेत्र में यूरोपियन यूनियन छोड़ने के पक्ष में 55 फीसदी लोगों ने मतदान किया। उन्होंने तत्कालीन प्रधानमंत्री टेरेसा मे के ब्रेग्जिट सौदे पर तीनों बार मतदान किया।
The Prime Minister has my full support.
सुनक का इस्तीफा इसलिए भी अहम है क्योंकि उन्हें बोरिस जॉनसन के शुरुआती समर्थकों में माना जाता था। वो कई बार उनके समर्थक के तौर पर मीडिया में नजर भी आ चुके हैं।
Delighted to be appointed. Lots to get on with. Thanks very much.
जुलाई 2019 में सुनक ने वित्त मंत्रालय के मुख्य सचिव का पद संभाला। फरवरी 2020 में तत्कालीन वित्त मंत्री साजिद जाविद के इस्तीफे के बाद सुनक को ब्रिटेन का नया वित्त मंत्री बनाया गया था। उन्हें कंजर्वेटिव पार्टी के एक उभरते हुए सितारे के रूप में देखा जाता रहा है। पार्टी के कई शीर्ष नेता उनकी प्रशंसा भी कर चुके हैं। सुनक की पत्नी अक्षता मूर्ति भारतीय सॉफ्टवेयर कंपनी इन्फोसिस के को फाउंडर नारायण मूर्ति की बेटी हैं और अब भी भारतीय नागरिक हैं। हाल ही में अक्षता का नाम ब्रिटेन में टैक्स से जुड़े एक विवाद में आया था। उस वक्त अक्षता मूर्ति ने बताया था कि उनका ब्रिटेन में टैक्स के मामलों में स्टेटस स्थानीय निवासी का नहीं है, जिसका मतलब है कि ब्रिटेन से बाहर कमाई गई दौलत पर उन्हें ब्रिटेन में आयकर नहीं देना होता है। इसके बाद विपक्षी लेबर पार्टी ने सुनक परिवार के टैक्स लाभ लेने पर सवाल उठाए थे। अपने इस्तीफे में आगे कोई भी मंत्री पद नहीं संभालने का ऐलान करने वाले सुनक का भविष्य आगे क्या होगा ये तो फिलहाल साफ नहीं है, लेकिन उनके इस्तीफे ने ब्रिटेन की राजनीति में फिर से एक नई हलचल पैदा कर दी है।
और ब्रिटेन में रह रहा दक्षिण एशियाई समुदाय इस राजनीतिक हलचल के बारे में क्या सोचता है, ये जाना बीबीसी संवाददाता गगन सभरवाल ने।
चांसलर ऑफ द एक्सचेकर हैं ऋषि सुनक और साजिद जावेद जो कि हेल्थ सेक्रेटरी हैं, उन दोनों ने ही अपनी पोस्ट से रिज़ाइन कर दिया है। ये सुनकर हमें बड़ा दुख लगा कि वो दोनों ही बहुत ही मजे हुए और बहुत ही जाने पहचाने कंजर्वेटिव पार्टी के सदस्य हैं और दोनों ही बहुत अच्छा काम कर रहे थे।
चूँकि मैं कंजर्वेटिव पार्टी का वोटर भी हूँ और मैं सपोर्टर भी हूँ और जो लोग ब्रैडफोर्ड के मेजॉरिटी लोग जो है, ब्रैडफोर्ड साउथ जहाँ पे रहता हूँ, 61 परसेंट ब्रेग्जिटियर, उन्होंने ब्रेग्जिट को वोट किया था, बोरिस जॉनसन को उन्होंने उसको भी सपोर्ट किया था। लेकिन अभी अब वो भी यही कह रहे हैं कि भाई हम कंजर्वेटिव हैं, जो कंजर्वेटिव को सपोर्ट करेंगे, लेकिन बोरिस जॉनसन को अब जाना चाहिए, ये टाइम है कि उसको यहाँ से निकलना चाहिए और कोई और नई लीडरशिप आए जो है।
सुबह सुबह जब मैंने न्यूज़ देखा तो यही सवेरे सवेरे ये भी रिज़ाइन हो गया, वो भी रिज़ाइन हो गया, तो यही सोचती अब कौन है, कौन आएगा अब। अगर हुकूमत अगर चला नहीं सकते तो निकल जाओ, क्या फ़ायदा है यहाँ रहने का।
दुख हुआ सुन के, क्योंकि as a Pakistani, as a Muslim और he is South Asian person, तो प्राउड था हमारे लिए कि वो जो है यहाँ पे सर्व कर रहे थे और uh, ये है कि बहुत अच्छा सर्व कर रहे थे और uh, दुख है। बाकी मुल्क के हालात भी अब जो है महंगाई बहुत ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा हमारे लिए सर्वाइव करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, तो ये सब चीज़ें जो है ना लेके हम थोड़ा वरी हैं।
जिस तरह थर्ड वर्ल्ड कंट्री में लोग हुआ करते थे, वो सूरत आज इस बोरिस बोरिस जॉनसन ने यहाँ इस मुल्क की कर दी है। तो अगर बोरिस जॉनसन इस मुल्क को नहीं संभाल सकता है तो उसको फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी होना चाहिए।